आप सबने time to time रुपी की value घटने के बारे में तो सुना ही होगा मगर क्या आप ये जानते हैं कि इसकी value कम क्यों हो रही है? वो क्या factors हैं जो रुपी ये for that matter किसी भी currency की value को determine करते हैं और अगर आप नहीं जानते तो इस वीडियो को end तक जरूर देखिए to understand कि ये कैसे work करता है और next time जब भी ये topic छड़े तो आप अपने knowledge से सबको impress कर सकें सबसे पहले आते हैं इस question पर कि currency का valuation होता कैसे है? एक होता है fixed valuation और दूसरा होता है flexible fixed में government decide करती है कि उस देश की currency की क्या value रहेगी और flexible में value market से decide होती है अब till 1993 इंडिया में भी currency की value fixed थी यानि कि हमारी government decide करती थी कि रुपी की value क्या होगी अब उस time इंडिया एक developing country थी काफी frequently foreign aid की जरूरत पढ़ती रहती थी currency की value अगर जादा हो तो donor country लोन देने से इंकार कर सकती है for example अगर एक डॉलर की value 10 रुपी के equivalent है तो donor country के लिए लोन देना expensive हो सकता है यानि की महंगा हो सकता है ऐसे में government अगर रुपी की value घटा कर 10 से 1 डॉलर की 20 रुपे कर दे तो वही लोन जादा affordable हो जाता है ऐसी situations में हमारी government को भी time to time currency की value devaluate करना पड़ती है 1993 के बाद इंडिया ने flexible way of currency valuation adopt किया इसका मतलब है कि हर commodity की तरह currency की भी value, demand और supply से determined होने लगी demand और supply की यहाँ पर हम dollar के संबन में बात कर रहे हैं अगर market current के हिसाब से dollar की value में high दिखे तो उसके against रुपी की value depreciate हो जाती है यानि कि रुपी की purchasing power कम हो जाएगी अब ये हमने बात की currency valuation के methods की अब discuss करते हैं वो factors जिनसे currency की value affect होती है और ये सबसे major factors है सबसे पहला factor है current account deficit कोई भी country से होने वाले exports से dollar का supply determined होता है क्योंकि उन्हें अपने export किये हुए goods की payment dollar में ही मिलेगी ठीक उसी तरह country के imports भी dollar की value को affect करते हैं अगर कोई देश के imports उसके export से जादा है तब dollar की demand supply से जादा होगी ऐसी situation में domestic currency यानि कि in India's case रुपी की value dollar के against कम हो जाएगी जिस भी देश का imports जादा और export कम होगा उसका current account deficit ही जादा होगा और इसके opposite scenario की बात करें तो high exports and low imports का result ये होगा कि रुपी की value dollar के against increase हो जाएगी किसी भी दो countries की currencies की values में आने वाले difference को balance of payments यानि की BOP कहा जाता है इंडिया के case में जब तक हमारे BOP account में current account deficit होगा तब तक dollar की value रुपी से उची रहेगी तो अगर हम इंडिया की बात करें हमारे देश का import हमेशा exports से जादा रहता है जिसकी वज़ा से रुपी की value गिर रही है वहीं अगर हम चाइना का example लें वो अपना trade deficit mostly constant रखते हैं उसमें ज़ादा charges नहीं आते हैं इसलिए उनकी currency की value भी fluctuate ज़ादा नहीं होती Second major factor is inflation किसी भी country का inflation rate भी उस country की currency value को affect करता है For example, हो सकता है एक देश में एक apple खरीदी की cost एक unit हो और दूसरे देश में उस देश की currency के 1000 units spend करने पर एक apple आता हो तो उसका मतलब हुआ कि दूसरी country में inflation ज़ादा है और उसकी currency की purchasing power कम है Currency की purchasing power जितनी high होगी वो उतनी ही strong होगी Third major factor is interest rate Interest rates का currency पर असर इस तरह होता है कि अगर interest rate high होगा तो foreign investment आएंगे पैसा invest करेंगे और अच्छे से कमाएंगे जिससे foreign reserve बढ़ेगा वहीं अगर interest rate कम हुआ तो investors अपना पैसा कहीं और लगा देंगे और country का foreign reserve कम हो जाएगा लेकिन interest rate को जादा लंबे समय के लिए high रखने पर inflation बढ़ने लगता है जिससे ultimately local currency की value गिर जाती है इसलिए central bank को पूरे समय इस चीज का ध्यान रखना पड़ता है कि interest rates balanced रहें फोर एक्जामपल कुछ साल पहले RBI ने NRI investments पर interest rates बढ़ा दिये थे जिससे कि रुपी की गिरती value को control किया जा सके फोर्थ major factor is national debt जादातर countries अपनी economic growth को finance करने के लिए loans लेती है अगर loans इतने जादा हो जाएंगे कि देश का economic growth उन्हें match नहीं कर पाए तो ऐसे case में भी end result यही निकलता है कि local currency की value गिर जाती है फिफ्ट major factor is political stability एक politically stable country foreign investment attract करती है सीदी सी बात है कि foreign investors एक politically unstable country पर अपना पैसा क्यों लगाएंगे जैसे for example Switzerland एक बहुत ही politically stable country है as a result उसकी currency बहुत strong है sixth major factor is performance of other countries for example India का direct comparison चाइना से होता है अगर चाइना की market की performance जादा strong होगी या चीन में interest rate जादा अच्छा होगा या फिर अगर वहाँ investment opportunities जादा होगी तो कोई भी foreign investor क्या करेगा इंडिया की जगा चाइना में invest करना prefer करेगा इसका end result ये निकलेगा कि चाइना फाइदे में रहेगा और इंडिया नुकसान में तो मिलती जुलती countries की performance भी currency की value को indirectly affect करती है Now on to the last thing Why the value of rupee is falling Lockdown के बाद धीरे धीरे इंडिया economically track पर आ ही रहा था कि पिछले महीने rupee की value फिर गिर गई और 1 dollar की 80 rupee value हो गई Dollar की value इतना बढ़ने के पीछे का कारण है Russia-Ukraine war Ukraine में जबसे war शुरू हुई है Crude oil के prices बढ़ गए है जिसका मतलब है कि crude oil के import के लिए India को पैसा देना पड़ रहा है जिसका निशकर्च ये निकल रहा है कि इंडिया का foreign reserve कम होता जा रहा है और rupee की value गिर रही है मैंने ये सारी चीजें आपको एक layman's term में explain करने की कोशिश की है कि rupee की value dollar के against कैसे तै होती है और value क्यों गिर रही है अगर कोई important point या factors मैंने मिस्किये हो तो आप उसे comment section में जरूर mention कीजिए similarly अगर कोई doubts है जो clear नहीं हो पाए है तो वो भी मुझे comment section में जरूर बताईए I'll make sure कि I'll clear those doubts इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए आज ही हमारे चैनल को subscribe करके bell icon दबाकर all notifications पर click करना ना भूलें ताकि the next time when I upload a new video you get notified और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे like और share जरूर करें बाई झाल झाल झाल